आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको Play Store ओपन करने पर या फिर कोई भी एप्लीकेशन सर्च करने पर इस टाइप से आपको Play Store में प्रॉब्लम आ रही है, something went wrong try again, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर हमारे फ़ोन का डेटा कनेक्शन ऑन रहता है, फिर भी इस टाइप की प्रॉब्लम हमें आ रही है। तो आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से। तो हमारे फ़ोन में मोर सेटिंग्स में मिल जाएगा ऐप मैनेजर। आपके फ़ोन में अलग नाम से हो सकता है, अलग सेटिंग्स में हो सकता है। तो हम इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेते हैं और उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशंस आपको शो हो जाएंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए, नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यहाँ पर इस टाइप से यूट्यूब के नाम से। तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आकर सर्च करना है गूगल Play Store को, इस टाइप से आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा फोर्स स्टॉप, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ओके करिए। यहाँ पर स्टोरेज ऑप्शन पर क्लिक करिए। उसके बाद क्लियर डेटा पर क्लिक करके यहाँ पर आपको क्लियर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद बैक आइए, परमिशंस का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर चेक करना है। अगर आपकी कोई परमिशन इस टाइप से ऑफ रहती है तो आप ऑन ज़रूर कर दीजिए। ऑन करने के बाद बैक आइए, उसके बाद फिर से बैक आ जाइए। आपको यहाँ पर उसके बाद dual SIM and mobile network पर क्लिक करके जिस सिम का आप नेट यूज़ करते हैं यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप रीसेट कर दीजिए। यहाँ पर रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करके, और ये सारा प्रोसेस करने से आपके फ़ोन का कोई डेटा डिलीट नहीं होगा। उसके बाद बैक आइए और यहाँ पर आप ओपन करके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। अब हमें इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो इसी टाइप से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।